Welcome in our channel Market News. Please like and subscribe and press the bell icon for latest video. Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करेंगे लॉयड्स मेटल्स की। दोस्तों, इसका जो आप देख सकते हैं आज के दिन का ही क्लोजिंग अपर सर्किट में ही हुआ है। 105.40 का प्राइस, जो कि अगर टू इयर्स के टाइम फ्रेम पे अगर इसको ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं टू ईयर का लो 4.12 है और हाई देख सकते हैं आज के दिन लगा 105.40। तो आप यहीं से देख सकते हैं कितना शानदार रिटर्न जनरेट करके दिया है। और यहाँ से अगर देख सकते हैं डिलीवरी किस प्रकार की इसमें उठाई जा रही है, तो बहुत ही हाई वॉल्यूम के साथ में ज़बरदस्त डिलीवरी, 100% डिलीवरी इसमें जा रही है। बहुत ही अच्छा खासा कारोबार हो रहा है इसमें। और यहाँ पे देख सकते हैं टेक्निकल्स, टेक्निकल्स में परफॉर्मेंस में आप देख सकते हैं कि 1177% का रिटर्न है टू ईयर के टाइम फ्रेम पे। लेवल्स में दोस्तों सुपर ट्रेंड 89.53 के ऊपर अभी भी पॉजिटिव दिखा रहा है और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, सारे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रैवल कर रहा है और rate of change MACD positive है, स्कॉटिक परसेंटेज की जो बुलिश है, बाकी पॉजिटिविटी बनी हुई है। बेंचमार्क इंडेक्स में देखेंगे, सेक्टर इंडेक्स में देखेंगे या स्टैटिक या रिलेटिव और एडेप्टिव रिलेटिव स्ट्रेंथ देखेंगे, सब में। दोस्तों इसका फाइनेंशियल्स है वो सब भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले जो अपडेट आई है उसके बारे में देख लेते हैं। सीधा मैं आपको चलिए पीडीएफ पे ले चलता हूँ। ये जो है देख सकते हैं थर्ड जनवरी का अपडेट है। यहाँ पे जो एक्सचेंज को सबमिट किया, इसमें सब्जेक्ट में ही देख सकते हैं कि submission of undertaking regarding functionality of the website of the company as per regulation 46 of S C B I. SEBI की तरफ से रेगुलेशन 40 में बताया गया कि जब भी वेबसाइट फंक्शनल उसके हिसाब से रिपोर्ट करना है, तो यहाँ पे बताया गया है। और इसमें इन्होंने यही देखिए अंडरटेकिंग में लिख के दिया है, we hereby undertake that and state that the website of the company Lloyds Metal and Energy Limited www.lloyds.in is functioning and has been updated in accordance with the regulation 46 of the SEBI. यानी जो वेबसाइट है कंपनी का वो फंक्शनल हो गया है और उन्होंने W W dot Lloyds डॉट इन करके वेबसाइट ओपन किया है, तो उसके बारे में इन्फॉर्म किया अपने एक्सचेंज को रेगुलेशन के हिसाब से। और दोस्तों यहाँ पे जो टेक्निकल्स है वो भी काफ़ी साउंडिंग लग रहे हैं। उसके अलावा अगर आप फाइनेंशियल्स देखें तो फाइनेंशियल कितना ज़बरदस्त है। यहाँ पे देख सकते हैं कैश फ्रॉम फाइनेंस 66 करोड़ और यहाँ पे प्रॉफिट लॉस में देखें नेट सेल्स 253 करोड़ का है। वहाँ पे P V I D thirty point seven seven crore का। वहाँ से अगर बैलेंस शीट की बात करें देख सकते हैं एस एच एच फंड जो है कितना बड़ा अपटिक आपको यहाँ पे देखने को मिला, लगभग डबल होता हुआ three eighty three point eight seven crore पे है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में तो वो seven twenty seven point nine six crore पे है और करेंट एसेट जो है वो भी बढ़ता हुआ टू सेवेंटी थ्री करोड़ पे है। आप चार्ट देखें पिछले दो तीन सालों में ये अपना एसेट एंड लाइबिलिटीज लगभग यहाँ से फोर फिफ्टी सेवन करोड़ से इंक्रीज होकर सेवन जीरो वन करोड़ पे, तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाया है कंपनी ने। और अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो वहाँ से भी बिल्कुल बुलिशनेस नज़र आ रही है। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि प्रमोटर ने अपना होल्डिंग यहाँ पे बढ़ाया है, sixty nine point four one percent कर लिया है। पब्लिक का होल्डिंग घट गया है यहाँ पे थर्टी पॉइंट फाइव नाइन है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं प्रमोटर से ज़्यादा अच्छा नॉलेज उस कंपनी के बारे में किसी और को नहीं होता है। और यहाँ पे प्रमोटर अगर स्टेक बढ़ा रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छी खबर होती है और यहाँ से और उसके कारण से भी यहाँ पे बड़ी तेज़ी आई है। और दोस्तों यहाँ पे अगर बात करेंगे कि कंपनी का बिजनेस क्या है, कंपनी क्या करती है, तो कंपनी का जो स्पॉन्ज आयरन का बिजनेस है, यहाँ पे स्पॉन्ज आयरन का जो है वो है। और उसके बाद ट्यूब मेकिंग कंपनी है, ट्यूब और जो पाइपिंग का है उसका। तो यहाँ से इसमें बड़ी तेज़ी आने की संभावना है क्योंकि इसका डिमांड बहुत हाई है। जिस तरह के डेवलपमेंट हो रहे हैं उस वहाँ से जो इस तरह के प्रोडक्ट का डिमांड बहुत हाई है, रेट बहुत तेज़ी से बढ़े हैं आयरन और स्टील के, उसका भी कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी, एसेट क्वालिटी सब पे बहुत फ़र्क पड़ेगा। और अभी इसका ह्यूज डिमांड है, स्पेशली जब चाइना में इन चीज़ों का प्रोडक्शन कम हुआ है और भारत में, भारत से एक्सपोर्ट का डिमांड हाई हो रहा है और एक्सपोर्ट आप हर बार देखेंगे कि बहुत तेज़ी से ग्रो हो रहा है। तो वहाँ से दोस्तों इसका जो टारगेट है वो काफ़ी ऊपर आ रहा है। आप देख सकते हैं लॉन्ग टर्म चार्ट पे इसमें ब्रेकआउट है, यानी बहुत बढ़िया यहाँ से टारगेट ऊपर के जो सेट करेंगे वो यहाँ से भी अगर अच्छे खासे टारगेट सेट कर सकते हैं आप। पहला जो टारगेट रहेगा वो वन वन फाइव रुपीज़ के रहेंगे, जो दूसरा टारगेट रहेगा वन ट्वेंटी टू रुपीज़ के, और जो तीसरा टारगेट रहेगा वो रहेगा वन थर्टी फाइव।
दोस्तों ये तीनों टारगेट आपको शॉर्ट टर्म ही अचीव होते हुए दिख सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। और अगर आप शॉर्ट टर्म बेसिस पर प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पे मैं short term positional call share करता हूं और जनरली वैसे कॉल शेयर करता हूं जिसमें मूवमेंट आने वाला होता है। जनरली क्या होता है कि न्यूज में शेयर तभी आते हैं जब उसमें बड़ा मूवमेंट आ चुका होता है, तो उसके बाद से रिटेल इन्वेस्टर ये सोचते हैं कि इसमें अब एंट्री करना रिस्की होगा, और वो होता भी है क्योंकि बहुत मूवमेंट के बाद उसमें करेक्शन आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए बहुत सारे उसमें ट्रैप हो जाते हैं और बाद में बोलते हैं कि यार मुझे मूवमेंट से पहले एंट्री करना था। तो दोस्तों वहाँ पे आपको ऐसे बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ मैं पिक करके लाता हूँ और शेयर करता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।